Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. बच्चों, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Class-9 geography और geography का स्टार्टिंग है ट्वेल्थ नंबर चैप्टर से, भारत का भौतिक स्वरूप। इसमें टोटल चार चैप्टर हैं geography के नाइन्थ क्लास के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के, हमेशा की तरह। फर्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण एशिया में स्थित भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे बड़ा देश कौन सा है? दक्षिण एशिया में जो स्थित आपका भारतीय उपमहाद्वीप है उसमें सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो हम सभी जानते हैं इसमें सबसे बड़ा देश भारत ही है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की मुख्य भूमि का देशांतरीय विस्तार कितना है? भारत की मुख्य भूमि का देशांतरीय विस्तार कितना है? तो एक बात तो आप इसमें ये समझिए, मुख्य भूमि क्या है और भारत की भूमि क्या है। भारत की भूमि और मुख्य भूमि, ये प्रश्न में बहुत कंफ्यूज करता है। मुख्य भूमि का मतलब इसमें जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, लक्षद्वीप समूह है, मतलब द्वीप आदि इसमें सम्मिलित नहीं किए गए। भारत की जो मुख्य भूमि जो हिस्सा है केवल उसको ही सम्मिलित किया गया है, तो उसका देशांतरीय विस्तार यहाँ पूछा गया है। तो उसका देशांतरीय विस्तार कितना है? अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री ट्वेंटी फाइव मिनट पूर्वी देशांतर, सिक्सटी एट डिग्री सेवन मिनट से नाइन्टी सेवन डिग्री ट्वेंटी फाइव मिनट पूर्वी देशांतर में, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की मुख्य भूमि का अक्षांशीय विस्तार कितना है? वो कितना क्या था? देशांतरीय विस्तार। ये क्या है? अक्षांशीय विस्तार। अक्षांशीय विस्तार कितना है इसका? आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश। आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश में भारत की मुख्य भूमि का अक्षांशीय विस्तार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का प्रमाणिक समय किस देशांतर रेखा से माना जाता है? भारत का प्रमाणिक समय किस देशांतर रेखा से माना जाता है? देखिए ये जो क्वेश्चंस हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनमें से एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो इंपॉर्टेंट नहीं है, इसकी एक एक लाइन इंपॉर्टेंट होती है, ध्यान रखिएगा, है ना। तो 82 डिग्री 30 मिनट, बयासी डिग्री 30 मिनट पूर्वी देशांतर को भारत का प्रमाणिक समय देशांतर रेखा माना जाता है। भारत का जो प्रमाणिक समय देशांतर रेखा है वो कितनी पे है? बाईस डिग्री, ओ सॉरी, बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का पूर्व से पश्चिम तक कितना विस्तार है? भारत का पूर्व से पश्चिम तक कितना विस्तार है? तो कितना है? 2933 किलोमीटर के क्षेत्र में ये फैला हुआ है पूर्व से पश्चिम तक, 2933 किलोमीटर। इसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का उत्तर से दक्षिण तक कितना विस्तार है? भारत का उत्तर से दक्षिण तक कितना विस्तार है? तो हम सभी जानते हैं 3214 किलोमीटर, 3214 किलोमीटर इसका विस्तार है भारत का उत्तर से दक्षिण तक, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? तो कितनी है? 15,200 किलोमीटर। स्थलीय सीमा यानी जो चारों तरफ जो स्थलीय जो सीमा बनती है, जो अन्य देशों से मिलती है, वो सीमा कितनी है? स्थलीय सीमा, तो वो है 15,200 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की समुद्रीय सीमा की लंबाई कितनी है? भारत की समुद्रीय सीमा की लंबाई कितनी है? तो कितनी है? पचहत्तर, सात हजार पाँच सौ सोलह पॉइंट छह किलोमीटर, सात हजार पाँच सौ सोलह पॉइंट छह किलोमीटर। इसमें द्वीप समूह सहित जो टोटल समुद्री सीमा है उसको सम्मिलित किया गया है। तो स्थलीय सीमा 15,000 के लगभग है और ये सात, साढ़े सात हजार के लगभग है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का क्षेत्रफल कितना है? आप भारत देश के निवासी हैं तो आपको निश्चित रूप से पता होना चाहिए कि भारत का क्षेत्रफल कितना है। आपका जो क्षेत्रफल है बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, जो पूरे विश्व का 2.42% है मात्र। जो कितना है? पूरे विश्व का जो भाग है वो 2.42% मात्र भाग है भारत का क्षेत्रफल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की सीमा से सटे पड़ोसी देश कौन-कौन से हैं? भारत की सीमा से सटे पड़ोसी देश कौन-कौन से हैं? तो कौन-कौन से हैं वो? पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, म्यांमार और बांग्लादेश। आपके जो कितने देश हैं? टोटल 7 देश हैं ये, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और चीन जो बड़े भी हैं, और नेपाल, भूटान, म्यांमार और बांग्लादेश ये छोटे देश हैं, है ना। तो ये पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, म्यांमार और बांग्लादेश, ये 7 नाम आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का कौन सा देश है? क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का कौन सा देश है? देखिए छोटी क्लासेस से पढ़ते आ रहे हैं, ये 7वां बड़ा देश है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का 7वां बड़ा देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी है? भारत की जनसंख्या कितनी है? 121.02 करोड़। विश्व की लगभग 17.5% जनसंख्या भारत के अंदर निवास करती है। विश्व की लगभग 17.5% जो जनसंख्या है केवल भारत के अंदर निवास करती है। और इस 2011 की जनगणना के अनुसार कितनी है? 121 करोड़ पॉइंट जीरो दो करोड़ है। 121.02 करोड़ जनसंख्या यहाँ की बताई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देश की संपूर्ण क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भूमि पर्वतीय, पहाड़ी, पठारी मैदानी भाग है? देश की संपूर्ण क्षेत्रफल का, देश का जो संपूर्ण क्षेत्रफल है उसका कितना प्रतिशत है भूमि, पर्वतीय, पहाड़ी, पठारी और मैदानी भाग? तो देखते हैं क्रमशः जो आपका भूमि पर्वतीय क्षेत्र है वो है 10.5 प्रतिशत, आपका पहाड़ी क्षेत्र है वो 18.6 प्रतिशत है, पठारी भाग है वो 27.7 प्रतिशत है और मैदानी भाग जो सबसे ज्यादा है यहाँ पे वो 43 प्रतिशत है। तो देखिए पर्वतीय भाग कितना है 10.5 प्रतिशत, पहाड़ी भाग 18.6 प्रतिशत और पठारी भाग 27.7 प्रतिशत और मैदानी भाग 43 प्रतिशत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भौतिक आधार पर भारत भूमि क्षेत्र को कितने भागों में बांटा जाता है? भौतिक आधार पर भारत भूमि क्षेत्र को कितने भागों में बांटा जाता है? तो कितने भागों में बांटा जाता है? यह आपके बांटा जाता है पांच भागों में। एक उत्तर पूर्व पर्वतीय प्रदेश, एक उत्तरी का उत्तर का मैदान, प्रायद्वीपीय पठार, समुद्र तटीय मैदान और द्वीप समूह। कौन कौन से भाग हैं? उत्तर पर्वतीय प्रदेश, उत्तर का मैदान, प्रायद्वीपीय पठार, समुद्री तटीय मैदान और द्वीप समूह, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमालय पर्वत भारत के कितने क्षेत्रफल में फैला हुआ है? हिमालय पर्वत भारत के कितने क्षेत्रफल में फैला हुआ है? तो ये लगभग पांच लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। ये कितने क्षेत्र में है? पांच लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है और ये लगभग 2400 किलोमीटर लंबा है और 150 से 200 किलोमीटर चौड़ा भी है। जो हिमालय पर्वत है वो पांच लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। इसकी लंबाई कितनी है? ये करीबन 2400 किलोमीटर लंबा है, है ना, और ये 150 से 200 किलोमीटर चौड़ा भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमालय जहां पर है वहां पर सागर था, ये हमने सुना है, जिसमें भूगर्भीय हलचलों के कारण अवसाद जमाव के पश्चात अवसादी चट्टानों के मुड़ाव के कारण हिमालय का निर्माण हुआ। संबंधित सागर का नाम क्या था? ये जो घटना हुई जिसमें हिमालय सागर बना अवसादी चट्टानों के मुड़ना मुड़ने के कारण, जहां पर पहले सागर था, है ना, तो उस सागर का क्या नाम था? उस सागर का क्या नाम था? टेथिस सागर। ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है तो इसका ध्यान रखिएगा। ये अलग अलग तरीके से घुमाकर पूछा जाता है, इसलिए इसका मैंने कंप्लीट डिस्क्रिप्शन क्वेश्चन में देने का प्रयास किया है। ये कौन सा सागर है? ये टेथिस सागर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमालय को किन भागों में वर्गीकृत किया जाता है? हिमालय को किन भागों में वर्गीकृत किया जाता है? तो देखिए इसको मुख्यतः तीन भागों में वर्गीकृत किया जाता है, बृहद हिमालय, लघु हिमालय और उप हिमालय। कौन कौन से? बृहद हिमालय, लघु हिमालय और उप हिमालय में हिमालय को वर्गीकृत किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बृहद हिमालय के प्रमुख शीर्ष पर्वत कौन से हैं?
बृहद हिमालय के प्रमुख शीर्ष यानी शिखर, प्रमुख शिखर पर्वत कौन से हैं? तो हम जानते हैं माउंट एवरेस्ट, जो विश्व का सबसे ऊँचा पर्वत है, है ना। कंचनजंगा, नंगा पर्वत और नंदा देवी, ये कुछ मुख्य शीर्ष पर्वत हैं बृहद हिमालय में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लघु हिमालय की प्रमुख श्रेणियाँ कौन सी हैं? लघु हिमालय की प्रमुख जो पर्वत श्रेणियाँ हैं वो कौन सी हैं? तो वो पीर पंजाल, ये पीर पंजाल है, परी पंजाल गलती से लिखा हुआ है, और धौलाधर। कौन कौन सी है? पीर पंजाल और धौलाधर, ये यहाँ लघु हिमालय की प्रमुख श्रेणियाँ हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उप हिमालय की प्रमुख पहाड़ियाँ कौन सी हैं? उप हिमालय की प्रमुख पहाड़ियाँ कौन सी हैं? तो उप हिमालय में जम्मू, गिरी, मिसमी, डाफला और पहाड़ियाँ, ये जो डाफला पहाड़ियाँ हैं ये देखो जम्मू वाली जम्मू में है, और ये गिरी, मिसमी और डाफला ये कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश के क्षेत्र में है। तो उत्तर प्रदेश हिमालय की प्रमुख पहाड़ियाँ कौन कौन सी हैं? जम्मू है, गिरी है, मिसमी है और डाफला आदि हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमाद्री या आंतरिक हिमालय किसे कहा जाता है? हिमाद्री या आंतरिक हिमालय किसे कहा जाता है? यानी हिमालय के आपको पता है तीन भाग हैं, तो हिमाद्री या आंतरिक हिमालय कौन से भाग को कहा जाता है? तो ये बृहद हिमालय भाग को ही हिमाद्री या आंतरिक हिमालय भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बृहद हिमालय कितनी लंबाई में फैला हुआ है? बृहद हिमालय कितनी लंबाई में फैला हुआ है? तो हिमालय का जो ये भाग है ये पूरी हिमालय की लंबाई में फैला हुआ है, तो ये 2400 किलोमीटर ही फैला हुआ है, है ना। और सिंधु नदी के मोड़ से ब्रह्मपुत्र नदी के मोड़ तक, यानी सिंधु नदी जो आपके भारत में होते हुए पाकिस्तान में जा रही है, वहाँ से होते हुए ये ब्रह्मपुत्र यानी बिल्कुल लास्ट आपके पूर्वी भारत तक ये जाती है, एक चाप बनाती है, है ना। और इसकी जो लंबाई है 2400 किलोमीटर है और औसतन चौड़ाई जो है वृहद हिमालय की, याद रखिए जब हिमालय की चौड़ाई पूछी गई थी तो वो 150 से 200 किलोमीटर थी, लेकिन जब बृहद हिमालय की बात करें तो वो 25 से 50 किलोमीटर ही है, है ना। और इसकी लंबाई उतनी है जितनी कि पूरे हिमालय की है, यानी 2400 किलोमीटर लंबाई में फैला हुआ है ये, और इसकी औसत चौड़ाई है जो 25 से 50 किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बृहद हिमालय की औसत ऊंचाई कितनी है? देखिए ये जो तीनों भाग हैं, बृहद हिमालय, लघु हिमालय और उप हिमालय, इन तीनों की ऊंचाई काफी इंपॉर्टेंस रखती है, तो इस चीज का ध्यान रखिएगा। बृहद हिमालय की औसत ऊंचाई जो है वो 6000 मीटर है, 6000 मीटर, जिसमें 40 पर्वत श्रेणियां, 40 पर्वत शिखर ऐसी हैं, चोटियां ऐसी हैं जिनका जो हाइट है वो 7000 मीटर से भी ज्यादा है, जिसमें माउंट एवरेस्ट भी एक है, है ना। वो तो 8848 किलोमीटर है, सॉरी 8848 मीटर है, है ना। तो इस वजह से इस बृहद हिमालय की जो औसतन जो लगभग ऊंचाई है वो 6000 मीटर है, जिसमें से 40 पर्वत श्रेणियां 7000 मीटर से भी अधिक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व की सबसे ऊंची पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट हिमालय के किस भाग में है? विश्व का सबसे ऊंचा जो पर्वत शिखर है माउंट एवरेस्ट, जो 8848 मीटर ऊंचा है, हिमालय के किस भाग में है? वो हमने अभी बात की थी, वो बृहद हिमालय का ही हिस्सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाला प्रथम भारतीय कौन था? माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो हम जानते हैं अवतार सिंह चीमा जो थे वो प्रथम भारतीय थे और इन्होंने 1965 में पहली बार चढ़ाई की थी। माउंट एवरेस्ट चढ़ने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? अवतार सिंह चीमा, 1965। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? देखिए इनका नाम काफी फेमस रहा है, यह है बछेंद्री पाल। उन्नीस सौ चौरासी में इन्होंने चढ़ाई की थी, बछेंद्री पाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? देखिए भारत में जो जब हिमालय की चोटी बात की जाए तो हिमालय में तो माउंट एवरेस्ट है, लेकिन भारत में हिमालय की बात की जाए तो आपको पता होना चाहिए माउंट एवरेस्ट भारत में नहीं आता है। हमारे यहाँ पर कंचनजंगा जो है वो भारत की सबसे ऊंची हिमालय की चोटी है। कौन सी है? भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? कंचनजंगा है, जो कि सिक्किम के अंदर पड़ती है, कंचनजंगा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बृहद हिमालय क्षेत्र में प्रमुख दर्रे कौन से हैं? बृहद हिमालय क्षेत्र में प्रमुख दर्रे कौन से हैं? देखिए हमने जब छोटी क्लास में पढ़ी थी तो हमने देखा था कि दर्रे क्या होते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में काफ़ी डिस्कशन किया था। तो इन उन क्लासेस को भी अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ उनको देखिएगा ताकि आपके कंसेप्ट क्लियर हो सके और आपको आसानी से याद हो सके। तो वृहद हिमालय क्षेत्र में प्रमुख दर्रे कौन से हैं? जोजिला, सिपकीला, मानाला और नीतीला। ये इस नाम से और भी बहुत सारे हैं, लेकिन ये कुछ मुख्य दर्रे हैं जो काफी फेमस भी हैं, जोजिला, सिपकीला, मानाला और नीतीला आदि, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यमुना व गंगा नदियों का उद्गम क्षेत्र किस हिमालय क्षेत्र में है? यमुना व गंगा नदियों का उद्गम क्षेत्र किस हिमालय क्षेत्र में है? तो हमें पता है ये वृहद हिमालय क्षेत्र से ही निकलती हैं। इनका जो उद्गम स्थल है वो यमुना और गंगा नदियों का वो वृहद हिमालय क्षेत्र में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमालय सॉरी हिमाचल हिमालय अथवा मध्य हिमालय, हिमाचल हिमालय अथवा मध्य हिमालय किसे कहा जाता है? हिमाचल हिमालय या मध्य हिमालय किसका उपनाम है? ये है लघु हिमालय के ही ये पर्याय नाम है, यानी इसके ही पर्यायवाची इसी को हिमाचल हिमाचल हिमालय अथवा मध्य हिमालय कहा जाता है, लघु हिमालय को ही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लघु हिमालय की औसतन ऊंचाई कितनी है? लघु हिमालय की औसतन ऊंचाई कितनी है? वृहद हिमालय की जब हमने देखी तो 6000 मीटर थी और इसकी कितनी है? 4000 मीटर, है ना। लघु हिमालय की ऊंचाई औसतन ऊंचाई कितनी है? 4000 मीटर है और ये चौड़ा कितना है? 60 से 80 किलोमीटर ये चौड़ा है, 60 से 80 किलोमीटर चौड़ा। देखिए जो आपका बृहद हिमालय था वो 25 से 85 था, यानी इससे भी कम चौड़ा था।
लेकिन उसकी जो ऊंचाई थी वो 6000 मीटर तक थी, लेकिन लघु हिमालय की 4000 मीटर तक है और वो 60 से 80 किलोमीटर तक चौड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लघु हिमालय का प्रमुख दर्रा कौन सा है? लघु हिमालय में एक दर्रा है जो काफी फेमस है और उसका नाम है बनीहाल दर्रा। लघु हिमालय का प्रमुख जो दर्रा है वो है बनीहाल दर्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लघु हिमालय में स्थित प्रमुख पर्यटन स्थल कौन से हैं? लघु हिमालय में स्थित प्रमुख पर्यटन स्थल कौन से हैं? तो इन सभी स्थलों के बारे में आपने बहुत अच्छे से सुना होगा, शिमला, मसूरी, नैनीताल, दार्जिलिंग, रानीखेत आदि, है ना। शिमला, मसूरी, नैनीताल, दार्जिलिंग, रानीखेत, ये सभी क्या हैं? ये ऐसे पर्यटन स्थल हैं जो लघु हिमालय में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लघु हिमालय में उच्च ढालों पर कोणधारी वन व निम्न ढालों पर घास के क्षेत्र पाए जाते हैं, जिन्हें कश्मीर में किस नाम से जाना जाता है? लघु हिमालय में उच्च ढालों पर कोणधारी वन व निम्न ढालों पर घास के क्षेत्र पाए जाते हैं, जिन्हें कश्मीर में किस नाम से जाना जाता है? तो कश्मीर में किस नाम से जाना जाता है? मर्ग। और इनके एग्जाम्पल हैं सोनमर्ग है, गुलमर्ग है, ये काफी फेमस ऐसे क्षेत्र हैं जिनको इस नाम से जाना जाता है। मर्ग कहा जाता है इनको शॉर्ट में, और जैसे सोनमर्ग है, गुलमर्ग है, वो क्षेत्र के हिसाब से फेमस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बाहा हिमालय या शिवालिक हिमालय किसके पर्याय हैं? यानी बाहा हिमालय और शिवालिक हिमालय किसे कहा जाता है? तो हम जानते हैं ये उप हिमालय के पर्याय हैं, ये उप हिमालय के पर्यायवाची हैं, या फिर कहें उप हिमालय को बाहा हिमालय या शिवालिक हिमालय भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमालय के तीनों भागों में सर्वाधिक नवीन श्रेणियां कहाँ स्थित हैं? जब क्वेश्चन डीप में जाता है, जब क्वेश्चन को बहुत गहराई के साथ पूछा जाता है, तब इस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं। तो इस चीज का ध्यान रखिएगा, हिमालय में जो तीनों भाग हैं, यानी आपका वृहद हिमालय, लघु हिमालय और उप हिमालय, उसमें सबसे जो नवीन श्रेणियां हैं वो कहाँ पे हैं आपकी? वो आपकी उप हिमालय के अंतर्गत है। उप हिमालय जो अभी भी बनता जा रहा है, यानी अभी भी जो अवसादी चट्टानें हैं वो अपनी मुड़ाव पर हैं और हिमालय का लगातार निर्माण करती जा रही हैं। तो देखिए हिमालय की जो सबसे नवीनतम जो श्रेणियां हैं वो कहाँ पर हैं? वो उप हिमालय के अंतर्गत है, जिसकी ऊंचाई भी अभी बहुत कम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उप हिमालय का फैलाव पश्चिमी जम्मू पहाड़ियों से प्रारंभ होकर पूर्व में किस नदी तक माना जाता है? उप हिमालय का फैलाव जो है पश्चिम में जम्मू पहाड़ियों से प्रारंभ होता है और पूर्व में किस नदी तक माना जाता है? तो कौन सी नदी है? वो है तिस्ता नदी। तिस्ता नदी में 80 से 90, अच्छा इसमें एक बात और है, तिस्ता नदी तक तो जो फैलाव है वहां तक है, लेकिन उसके बाद क्या है, 80-90 किलोमीटर का अंतराल आ जाता है और उसके बाद फिर से ये प्रारंभ हो जाती हैं और उसके बाद पूर्व की ओर अरुणाचल प्रदेश तक ये जाती हैं। तो इसमें अंतराल की वजह से ये कहा जाता है कि हिमालय का जो फैलाव है, उप हिमालय का जो फैलाव है वो पश्चिमी जम्मू पहाड़ियों से प्रारंभ होकर जो पूर्व में तिस्ता नदी तक माना जाता है और उसके बाद 80 से 90 किलोमीटर का अंतराल पड़ता है और उसमें पूर्व की ओर अरुणाचल प्रदेश तक फिर से ये दोबारा स्टार्ट हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उप हिमालय की औसतन ऊंचाई कितनी है? उप हिमालय की औसतन ऊंचाई कितनी है? तो आपको याद होगा वृहद हिमालय की औसतन ऊंचाई 6000 थी, है ना। आपके पास फिर लघु हिमालय की 4000 थी, तो उप हिमालय की कितनी है? वो आपकी 900 से 1200 मीटर तक ही है, 9 से 1200 मीटर तक ही है। और इसका जो चौड़ाई है वो 10 से 50 किलोमीटर ये चौड़ा है। ये कितना चौड़ा है? 10 से 50 किलोमीटर, जगह जगह स्थान के हिसाब से कहीं कम और कहीं ज्यादा ये चौड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उप हिमालय की पहाड़ी भाग को जम्मू व अरुणाचल प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है? उप हिमालय की पहाड़ी भाग को जम्मू व अरुणाचल प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है? तो किस नाम से जाना जाता है? जम्मू में जम्मू पहाड़ियां कहा जाता है और अरुणाचल में गिरी, मिसमी, अबोर, डाफला, ये स्थान स्थान की जगह पर इनको अलग अलग नाम दे दिए गए। और जम्मू में जम्मू पहाड़ियां और इस अरुणाचल में गिरी, मिसमी, अबोर और डाफला पहाड़ियों के नाम से इसको जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शिवालिक श्रेणियों में नदियों के कटाव से निर्मित चौड़े क्षेत्र जहां जलोढ़ जमाव से ऊंचे घाटी मैदान निर्मित हो जाते हैं। इसका मतलब क्या है? शिवालिक जो श्रेणियां हैं यानी आपका जो उप हिमालय जो क्षेत्र है उसमें मुख्यतः क्या होता है, जो नदियां आती हैं उनसे काफी चौड़े क्षेत्र निर्मित होगा और वहां जो जलोढ़ मिट्टी वो लेके आती है उसका जमाव हो गया, और जमाव हो गया तो वहां मैदान बन गए, है ना। और जब मैदान बन जाते हैं तो वो क्षेत्र क्या होता है, वहां पर लोग रहने लगते हैं, तो उन क्षेत्रों को अलग-अलग नाम से जाना जाता है। तो वो किस नाम से जाना जाता है? तो देखो पूर्व में इसको क्या कहा जाता है, द्वार कहा जाता है इन क्षेत्रों को, और पश्चिम में दून कहा जाता है। तो पूर्व में जो द्वार कहा जाता है उसी में जैसे हरिद्वार इसका एक एग्जाम्पल है, ठीक है। हरिद्वार जो है वो ऐसा ही क्षेत्र है जहां पर घाटी मैदान, ये शिवालिक श्रेणियों में है और ये घाटी क्षेत्र में ही है, और यहाँ पे जलोढ़ जमाव के कारण मैदान बन गया है और इसी वजह से इसको हरिद्वार कहा जाता है। द्वार इसको मुख्य नाम है और हरि इसके आगे लगाया गया है, इस वजह से ये हरिद्वार हो गया। इसी तरह पश्चिम में दून है जिसको देहरादून बना दिया गया है, वो भी शिवालिक श्रेणी का ही हिस्सा है, ठीक है। तो इस तरीके से आपके ये पार्ट करता हूं मैं समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, क्योंकि इसका चैप्टर का भी पार्ट बाकी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।